Bihar police constable का एग्जाम आप लोग का कब तक कराया जाएगा और कब तक आप लोग को पूरा प्रक्रिया समाप्त करके ज्वाइनिंग भी दे दिया जाएगा, आइए इस वीडियो में हम लोग जानते हैं।
और इस तरह से किया गया, मतलब सब कुछ लगा कि फेसबुक का ओरिजिनल आईडी से किया जा रहा है, क्योंकि हम भी थोड़ा सा धोखा खा गए और हल्का सा मेरा भी वहां गलती था। ये जो नमस्कार दोस्तों, Anand study online चैनल में आप लोग का फिर से एक बार स्वागत है। तो जितने भी हमारे bihar police के छात्र और छात्राएं हैं उनसे हम मिले नहीं थे, यानी कि आप लोग को अपडेट हम शायद नहीं कर पाए कि bihar police का क्या नया अपडेट आया है और कितना आप लोग को सतर्क रहना है, कितना आप लोग को फ्री रहना है, किस लेवल पर आप लोग को तैयारी करना है, कब इसका एग्जाम हो पाएगा और कितना आपको इस पर ध्यान देना है, क्योंकि और भी आगे वैकेंसी बहुत सारी है जिसको आप लोग जरूर भरे होंगे, तो इस पर ध्यान दें या उस पर ध्यान दें। आइए इस बिंदु पर हम लोग चर्चा करते हैं और बहुत सारा कंफ्यूजन, छोटा छोटा डाउट आप लोग का बना है, उसको भी इस वीडियो में दूर करेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं आपके इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे पोस्ट के लिए, जिसका हल्ला तो ऐसा था कि वैकेंसी आया है और बहुत जल्द एग्जाम ले लिया जाएगा। अक्टूबर में लेने का प्रयास भी किया गया आपके सीएसबीसी आयोग के द्वारा, लेकिन सफल नहीं हो पाया, सेटिंग हो गया। तो आज भी ये बात करेंगे हम लोग कि क्या ये परीक्षा हो पाएगा, अगर होगा तो कब होगा और इस बार सेटिंग होने का संभावना कितना है, क्योंकि जो अपडेट निकल करके सामने आ रहा है वो कुछ खतरनाक टाइप का है। ये है कि आपको पता था कि जो भी लोग इस सेटिंग में पकड़ाए थे, यानी कि अक्टूबर में जो आपका एग्जाम हुआ इसका, ठीक है, अक्टूबर में जो एग्जाम हुआ एक अक्टूबर, सात अक्टूबर, पंद्रह अक्टूबर को जो डेट रखा गया था, इस समय में जो भी एग्जाम एक अक्टूबर को हुआ उसमें जितने भी सेटिंग करता, यानी कि जो भी सेटिंग कर रहे थे, खुद एग्जाम दे रहे हैं चाहे नहीं दे रहे हैं, वो कहीं और से ऊपर लेवल से सेटिंग करवा रहे थे, उन लोग का जो खुलासा हुआ पेपर के द्वारा या पकड़ करके ऑफिसर का कार्रवाई करके ये सब हुआ, वो लोग जेल गए या नहीं गए वो अलग बिंदु है, लेकिन जितने भी लोग उस समय में पकड़ाए थे, यानी कि उनके ऊपर कार्रवाई चल रहा था, उसमें से कुछ ऐसे लोग बाहर आ चुके हैं जो कि बहुत ही खराब छवि के थे, यानी कि पुनः उनके द्वारा फिर से सेटिंग का प्रक्रिया किया जाएगा, क्योंकि जिसका लक्षण जो हो जाता है ना वो जल्दी सुधरता नहीं है और पुलिस उसको किस आधार पर छोड़ दिया ये भी समझ में नहीं आता। ठीक है, अब पता नहीं अंदरूनी बात क्या है, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं जो कि इस सेटिंग में सम्मिलित थे, लेकिन फिर भी वो बाहर घूम रहे हैं, आराम से गए थे, जांच भी हुआ, सब चीज हुआ, उस पर कार्रवाई भी हुआ, लेकिन वो बाहर घूम रहे हैं। और इसलिए ऐसा लगता है कि आगे आने वाले एग्जाम में जो आप लोग का एग्जाम का डेट आएगा इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे पद के लिए, उसके लिए क्या किया जा सकता है, मतलब उसमें क्या आप लोग को परिवर्तन मिलेगा और यही लोग उसमें भी कुछ खेल करते हुए नजर आएंगे, ये तो देखने का बात होगा। लेकिन हम यहाँ पे बात करते हैं आपका सबसे पहले कि एग्जाम आप लोग का कब होगा, उसके बाद बात करेंगे अच्छा से कि सेटिंग का कितना संभावना है, यानी कि इस बार एग्जाम कितना प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से लिया जाएगा, जिस पर आपका आयोग सीएसबीसी आयोग क्या कर रहा है। सबसे पहले बात करते हैं एग्जाम का। देखिए सबसे सीधा बात हम बताते हैं आपको, अगर आपका bihar police इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे पद के लिए एग्जाम होना है तो वो एग्जाम का आपका कम से कम एडमिट कार्ड आपका 10 जनवरी के पहले आना ही होगा, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि आपका जो आयोग है सीएसबीसी, ये अब बहुत ज्यादा अपडेट देने के लिए तैयार नहीं है किसी भी चीज का। हम प्रयास भी कर रहे हैं अपडेट लेने के लिए, लेकिन बहुत ज्यादा अपडेट निकल करके सामने नहीं आ रहा है, क्योंकि इसमें बहुत ऐसा बात होता है ना जो कि बाहर तो आता है, उसके कारण कोई ना कोई गड़बड़ी हो जाता है, इस कारण से वो बहुत ज्यादा बात आगे नहीं बढ़ा रहा है, ना ही ना ही वो अखबार में खबर दे रहा है, ना ही वो मीडिया से बात करना चाह रहा है इस बारे में, क्योंकि अभी कंफर्म नहीं है। अभी इसके पास ट्वेल्थ लेवल पर देखिए, ध्यान दीजिए, ट्वेल्थ लेवल पर इसके पास दो वैकेंसी बहुत बड़ा है, जिसमें मैक्सिमम फॉर्म गिरा है बिहार में। एक है आपका बीएसएससी ट्वेल्थ लेवल का, ठीक, और एक हो गया आपका bihar police का। ये दोनों ट्वेल्थ लेवल का जॉब है। अब यहाँ पे एक में फॉर्म गिरा हुआ है आपका 19 लाख, जो कि करीब करीब bihar police का है वो, और एक में फॉर्म लगभग 27 से 28 लाख गिरा हुआ है, जो कि बिहार एसएससी इंटर लेवल का है। अगर रूल के मुताबिक बात किया जाए कि एग्जाम किसका पहले होना चाहिए, तो वो आपका bihar police का ही होगा, क्योंकि इसका आ, सब प्रक्रिया इससे पहले किया गया। अक्टूबर में इसका एग्जाम लेने का प्रयास भी किया गया, फिर एक फॉल्स डेट आप लोग को दिसंबर में भी दिया गया कि दिसंबर में इसका एग्जाम होगा, दो दिसंबर से एग्जाम शुरू होगा, जो कि गलत था। उसको आपको हम बताए भी थे वीडियो में, बहुत सारा वीडियो हम बना चुके हैं जो कि आपको देखे हैं। जुड़े रहते हैं तो आपको सभी अपडेट मिलते रहता है। अपडेट रहते हैं आप लोग सब्सक्राइब, लाइक और शेयर से, तो वो जरूर कर दीजिएगा, ताकि कोई भी वीडियो बनेगा ना bihar police पे या कोई भी अदर वैकेंसी पे, वो सबसे पहले आपके पास पहुंच पाएगा। उसके लिए आप लोग अपडेट रह पाएंगे। तो इसके पास दो बड़ी वैकेंसी है। अब इसका एग्जाम अगर लेना चाहे तो सबसे पहले bihar police का एग्जाम रूल के मुताबिक लेना चाहिए, क्योंकि ये प्रक्रिया में सबसे आगे था। उसके बाद आपका इंटर लेवल का एग्जाम होगा। लेकिन वो एग्जाम होने का संभावना अगर जनवरी में आप जता रहे हैं तो उसको 10 जनवरी के पहले आपका एडमिट कार्ड आना ही होगा। अगर ये एडमिट कार्ड 10 जनवरी के पहले नहीं आता है तो एग्जाम आपका जनवरी में नहीं हो पाएगा bihar police का। और इसके लिए कोई भी अपडेट अभी सामने नहीं आ रहा है, इसलिए हम आपको बताने का प्रयास कर रहे हैं कि आप लोग बहुत ज्यादा अगर तैयार हैं इसके लिए वो भी गलत है, और बहुत ज्यादा रिलैक्स है कि चलो एग्जाम आराम से पांच छह महीना बाद होगा तो भी गलत है। और इसको पूरा प्रक्रिया पूरा करने में, यानी कि वैकेंसी जब ये लाया था उस टाइम बोला था कि छह महीना में हम पूरा वैकेंसी का प्रक्रिया खत्म कर लेंगे, और छह महीना लगभग होने जा रहा है, रिटर्न एग्जाम भी ये नहीं ले पाया। अलग बात है सेटिंग वगैरह हुआ था तो उसके लिए अलग ये झंझट में फंस गया, यानी कि इसका लेट हो गया शेड्यूल, ठीक है। लेकिन इसको अगर एग्जाम लेना है तो ये काम तो इसको करना ही पड़ेगा, क्योंकि बड़ा एग्जाम है, अलग अलग शिफ्ट में एग्जाम होगा। करीब तीन से चार दिन आपका एग्जाम चलने वाला है, जो कि प्रत्येक दिन दो शिफ्ट में चलेगा, क्योंकि संख्या ज्यादा है भरने वाले का, तो एग्जाम भी अच्छा से लेना पड़ेगा। और चूंकि ये ऑफलाइन एग्जाम है, ठीक है, ऑफलाइन एग्जाम है, तो ऑफलाइन एग्जाम में मुसीबत और भी ज्यादा आता है, क्योंकि सेंटर को मजबूत करने के लिए, सेटिंग ना हो इसको दूर करने के लिए जैमर लगाया जाता है। अब जैमर लगाना कितना सफल होता है कितना असफल होता है वो दरोगा वाले एग्जाम में आप देख सकते हैं। अब बिहार दरोगा का भी एग्जाम हुआ, ठीक है, बिहार दरोगा का एग्जाम हुआ, आप लोग देख ही रहे हैं कितना प्रत्यक्ष हुआ कितना अप्रत्यक्ष हुआ। आयोग अपने तरफ से बहुत प्रयास किया, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं वो क्वेश्चन वायरल निकल करके सामने आ रहा है, लेकिन आयोग इस पर कुछ नहीं बोलना चाह रहा है, क्योंकि उसको पता है कि अगर हम ऐसा करते हैं तो फिर खर्चा खर्चा बढ़ जाएगा और फिर कैंसिल करेंगे तो उतना लफड़ा फिर से होना ही है और फिर से क्वेश्चन कहीं ना कहीं थोड़ा सा तो आउट हो ही जाएगा। इग्नोर करते हैं, रिजल्ट दे देते हैं और देखिएगा आप लोग बिहार दरोगा का रिजल्ट बहुत पहले दे दिया जाएगा, मतलब तुरंत जारी, मतलब रिजल्ट आने के बाद ना लोग चुप हो जाते हैं कि चलो अब रिजल्ट आ गया तो अभी एग्जाम पर क्या सवाल उठाएं कि सेटिंग हुआ था कि नहीं हुआ था, भूल जाते हैं लोग। जितना हल्ला करना है अभी कर रहे हैं, रिजल्ट बहुत जल्दी दे देगा, सब चुप हो जाएगा। हमेशा से उसका यही रवैया है बीपीएसएससी जो दरोगा का एग्जाम है। लेकिन खैर वो तो एग्जाम आप लोग देखें तो bihar police का भी कुछ ऐसा ही होता है, आप देखते हैं कि सक्सेसफुल नहीं रह पाता है। तो ये सेटिंग का जो हम बात बोल रहे हैं, जो कि हम बात बोल रहे हैं कि मतलब फिर से धांधली कहीं, क्योंकि हमेशा से देखा जा रहा है, ये कोई नया बात हम नहीं बोल रहे हैं सेटिंग का, हमेशा से देखा जा रहा है सेटिंग। ये बंद कराने के लिए वो लोग को बंद रखना चाहिए था ना, जो एक अक्टूबर को पकड़ाए थे, जिनका हाथ था, जो उसके ऊपर उसके ऊपर उसके ऊपर बैठे हुए थे, वो सबको आप पकड़े तो फिर छोड़ क्यों रहे हैं? ये थोड़ा सा संशय है। और दिक्कत है कि वैसे लोग फिर से प्रयास कर सकते हैं आपके नेक्स्ट एग्जाम में, इसलिए ये संभावना थोड़ा सा हमको पहले पिछले बार की अपेक्षा बढ़ते हुए नजर आ रहा है, जो कि आप लोग खुद भी देख सकते हैं। और चूंकि इस पर विश्वास इसलिए भी होता है कि बिहार है, यहाँ पे कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो कि एग्जाम से पहले किसी और के पास नहीं पहुंच जाता, ठीक है, ये बड़ी बात है। अच्छा, कुछ क्वेश्चन डाउट भी था आप लोग का, एक लड़के पूछ रहे थे, कुछ लड़के ऐसे पूछ रहे थे कि सर बिहार का एग्जाम है तो हमको बिहार स्पेशल के लिए आप बुक क्यों नहीं बताए हैं, मतलब बिहार स्पेशल, बिहार के बारे में पूरा जानकारी, बिहार का भूगोल बताइएगा, बिहार का इतिहास के बारे में, बिहार का जो भी भौगोलिक जानकारी है वो सब हमको नहीं है, तो हम bihar police का एग्जाम कैसे देंगे। आपको हम बता दें कि बिहार में, bihar police में खास करके बिहार स्पेशल से क्वेश्चन नहीं आता है, फिर भी आप जबरदस्ती अगर पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग के लिए हम एक बुक मंगवा दिए हैं जो कि अग्रवाल एग्जाम कार्ड की तरफ से है बिहार के लिए। अब ये बिहार के लिए स्पेशल है, हम पहले ही बता रहे हैं इससे क्वेश्चन बहुत ज्यादा नहीं पूछा जाता है बिहार से, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं कि नहीं हम बिहार का एग्जाम देंगे तो बिहार स्पेशल पढ़ना है, ठीक है, और अदर एग्जाम में आपका काम आ जाएगा, तो इस बुक को आप ले सकते हैं। आ चुका है बिहार के नाम से, यानी कि बिहार का जितना भी जानकारी है स्पेशल स्पेशल बिहार के बारे में इस बुक में आपको अच्छे से मिल जाएगा। इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में दे देंगे। पतला सा बुक है, बिहार के बारे में आपको जानकारी मिल जाएगा, ठीक है। तो जो लोग को बहुत ज्यादा जरूरी है, ऐसे इसमें क्वेश्चन नहीं पूछेगा बिहार स्पेशल से बहुत ज्यादा, ठीक है, तो इस कारण से आप लोग को फॉलो नहीं करना होता तो हम जरूर बताते हैं। फॉलो क्या करना था, वो था आपका practice set Agarwal exam card का, जो कि मैक्सिमम लोग बनाए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन कुछ लोग का व्हाट्सएप पे कमेंट आ रहा है कि सर कुछ पेज का ना इसका क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट लगा दीजिए आपके अपने चैनल पे, ताकि हम देख पाए कि क्वेश्चन कैसा है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन काफी अच्छा डिस्कशन भी दिया गया है। लीजिए आपको एक दो तीन पेज का हम यहाँ पे स्क्रीनशॉट लगा रहे हैं, जो कि क्वेश्चन का भी होगा, इसी में आपका डिस्कशन का भी होगा, जो कि आप देख सकते हैं। और इसमें मात्र 20 प्रैक्टिस सेट है, 5 सॉल्व पेपर, मतलब पहले जो 5 बार एग्जाम हुआ है bihar police का क्वेश्चन वो भी है। तो मैक्सिमम लोग तो बना के लगा लिए, लेकिन जो लोग छोड़ चुके हैं वो लगा लीजिए बना करके, ये ज्यादा अच्छा होगा, बिहार स्पेशल से ज्यादा अच्छा ही होगा। इसका भी लिंक हम डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में दे दिए हैं। bihar police का एग्जाम का बेहतरीन तैयारी अगर कर रहे हैं तो जांच लीजिए कि आप बेहतरीन हैं या नहीं है। इसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में दे दिए हैं।
अब इसको समझ गए। और एक अपडेट आपको बताते हैं जो कि मेरे साथ वो दुख का खबर है, मतलब थोड़ा सा दुख हुआ हमको क्योंकि वहां बहुत ज्यादा लोग जुड़े हुए थे। मेरा फेसबुक पेज हैक कर लिया गया किसी हैकर के द्वारा, और इस तरह से किया गया, मतलब सब कुछ लगा कि फेसबुक का ओरिजिनल आईडी से किया जा रहा है, क्योंकि हम भी थोड़ा सा धोखा खा गए और हल्का सा मेरा भी वहां गलती था। ये जो पेज आप लोग फॉलो कर रहे थे Anand study online का, यहाँ पे फेसबुक पेज के नाम से था, ये सब आप देख रहे होंगे, कभी न कभी जरूर देखे होंगे, या जो लोग जुड़े हुए होंगे। ये फेसबुक चैनल, ये फेसबुक पेज अब मेरे हाथ में नहीं है, मेरे कमांड में नहीं है, पता नहीं किसके कमांड में है, वो अपने तरीके से इसको चला रहा है, हैक कर चुका है। इसका हम लीगल इंफॉर्मेशन थाना में जहां भी देना है, साइबर क्राइम में दे चुके हैं और भी उसको हम बढ़ा रहे हैं। जब तक ये पेज वापस नहीं आ जाता है, आप लोग को इस, इसके द्वारा, इस पेज के द्वारा किसी भी तरह का अगर नोटिस जाता है या आपको मैसेज जाता है तो उसको आप इग्नोर करिएगा, ये हैक हो चुका है, ठीक है। इस जानकारी को थोड़ा सा क्लिप बना करके आप अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं ताकि वो भी कभी गलती से ना फंस जाए, क्योंकि वो हैकर है, वो मेरा चैनल हैक किया है, पेज हैक किया है, फेसबुक पेज, तो कुछ करने के लिए किया होगा वो हमको ही मालूम नहीं है। वो करेगा तो आप ही लोग बताइएगा। तो उससे पहले आपको सतर्क कर दिए कि इस पर कोई भी मैसेज इसका जाता है तो आप लोग इग्नोर करिएगा, और जहां तक हो सके अगर कोई उपाय आपके पास है तो नीचे कमेंट में आप बता सकते हैं। ये दुख का खबर था थोड़ा मेरे लिए, हो सकता है आपके लिए ना हो, लेकिन मेरे लिए इसलिए है क्योंकि इसमें सत्तर हजार लगभग जोड़ हम लोग हमसे जुड़े हुए थे जो कि रेगुलर फॉलो करते थे और जितना भी वीडियो अपडेट है वहां भी हम डाला करते थे, तो उसका मतलब अलग व्यू थोड़ा सा जाता है, मतलब उसके जितने व्यूअर होते हैं वो थोड़ा अलग प्रकार के होते हैं, वो फेसबुक पेज को ही फॉलो करते हैं, तो वो लोग थोड़ा सा देखेंगे कि इसके द्वारा कोई मैसेज को इग्नोर करेंगे, ठीक है। ये हो गया। आइए सबसे पहले बात करते हैं कि आपका सौ क्वेश्चन जो आएगा वो रिटन एग्जाम में आप लोग का आएगा। सबसे पहले रिटन एग्जाम आप लोग का होगा, एडमिट कार्ड आएगा। एडमिट कार्ड कब आएगा? दस जनवरी से पहले अगर एडमिट कार्ड आएगा फिर आपका bihar police का एग्जाम होगा, अन्यथा bihar police का एग्जाम नहीं हो पाएगा जनवरी में। और जनवरी में नहीं हुआ तो आपको पहले ही बता चुके हैं, फरवरी में कोई उपाय नहीं है, सीट ही खाली नहीं है, पूरा बोर्ड का एग्जाम चलना है। मार्च, अप्रैल, मई, जून तक भी इस देश में, इस बिहार राज्य में मतलब नहीं हो पाएगा, क्योंकि उस समय आपका चुनाव का जो है पूरा लहर चलेगा, ठीक है, चुनाव का समय रहेगा, आचार संहिता वगैरह लागू रहेगा, तो नहीं हो पाएगा एग्जाम, बहुत कम देखा जाता है, ठीक है। उसके बाद ही एग्जाम होगा। तो मतलब अगर जनवरी से टल गया तो पांच महीना और आपको बैठना चाहिए bihar police के एग्जाम के लिए, और जितना हो सके अपने तरफ से आपको लगाना चाहिए। बाकी हम अपडेट कर देंगे आपको। अब दस जनवरी का इंतजार करना पड़ेगा, अगर एडमिट कार्ड आ जाता है तो एग्जाम हो जाएगा, और सफल होगा कि नहीं होगा ये भी हम कंफर्म नहीं कर सकते हैं। रिटन एग्जाम सबसे पहले रिटन एग्जाम आप अगर पास कर लेते हैं तो उसका फिजिकल आपका होगा, जो कि आपको मेरिट बना करके देगा। फिजिकल आपको पता है ना कि दौड़ होता है, हाई जंप, लॉन्ग जंप, आपका गोला फेंक वगैरह होता है, तो उसमें आपको नंबर दिया था, सौ नंबर का ये भी एग्जाम होता है, ठीक है। इसमें आप मैक्सिमम नंबर लाते हैं तो आपका रिजल्ट बन जाता है, ठीक है। तो फिजिकल पे ज्यादा आप लोग फोकस करना। अगर रिटर्न अभी नहीं लिया जा रहा है तो दौड़ बना लीजिए, गोला फेंकिए पूरा, है ना, लॉन्ग जंप हाई जंप को करिए, प्रैक्टिस को बढ़ाइए, शरीर को हल्का करिए और फिजिकल को मजबूत करने का प्रयास करिए। अगर समय दिया गया तो, ये नहीं कि सो जाइए रिटर्न होगा तब फिजिकल करेंगे, ऐसा नहीं। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, फिर मेरिट होगा आप लोग का, मेरिट बनेगा, उसके बाद मेडिकल लिया जाता है। bihar police में थोड़ा सा उल्टा होता है, मेडिकल सबसे अंतिम में लिया जाता है क्योंकि इसका वैल्यू बहुत ही कम होता है, मेडिकल में बहुत कम चीज जांचा जाता है। उसके बाद ये हो गया। प्रैक्टिस सेट का पेज का फोटो भी आप लोग को हम लगा दिए, थोड़ा सा डाउट बन रहा था, कुछ लोग पूछ रहे थे इसलिए लगा दिए। मोटिवेशन का थोड़ा सा कमी हो रहा है कि bihar police का एग्जाम होना तो है लेकिन तैयारी हम नहीं कर पा रहे हैं अच्छा से, ऐसा भी आप लोग के साथ हो रहा है। क्यों हो रहा है? दो तीन फॉर्म भर दिए हैं, बिहार इंटर लेवल पर ज्यादा फोकस है आप लोग का, हम समझ रहे हैं, लड़की का भी है और लड़का का भी है, लेकिन bihar police में सीट आप देख रहे हैं इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे है। बिहार इंटर लेवल में कितना सीट है? बारह हजार, और इसमें कितना है? लगभग समझिए दो गुना सीट है। तो अगर इसका आप तैयारी अच्छा से कर लेते हैं और फिजिकल आप लोग का मजबूत है तो बेहतरीन ढंग से आप लोग का निकल जाएगा ना। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। और bihar police का फाइनल प्रोसेस कब तक हो पाएगा, तो ये आपका 2024 में कम संभावना लग रहा है, अगर होता है ठीक, नहीं तो 2025 आप लोग का पहुंचने वाला है पूरा फाइनल प्रोसेस में, क्योंकि आयोग तैयार है कि आप लोग का एग्जाम जो है थोड़ा सा लेट से ही लेंगे तभी जाके बेहतर होगा। और छह महीना जो ये कहा था उसमें एग्जाम संभव है नहीं, मतलब पूरा प्रोसेस हो नहीं पाएगा। तो 2025 तक का भी सफर आप लोग को देखने के लिए लग सकता है, मतलब कि फाइनल प्रोसेस का। तो सब चीज आपको समझा दिए। सौ क्वेश्चन दो घंटा के लिए आना है, नो, नो नेगेटिव मार्किंग। इस बार नो नेगेटिव मार्किंग यानी नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो फायदा आप लोग को उठाना है। उम्मीद करते हैं आपको इस वीडियो से बहुत ही समझ में आ चुका होगा, थोड़ा सा अपडेट भी हो पाए होंगे, एग्जाम कब होगा, क्या हमको करना चाहिए और क्या आप सोच रहे हैं क्या होने वाला है, ये सब चीज आपको हम बताएं। तो लाइक कर ही दिए होंगे, सब्सक्राइब भी जरूरी है और शेयर भी, ठीक है। और इसके बारे में अच्छा से बात किए, और अगर नहीं किए तो नीचे कमेंट करिए और अच्छे से बात करेंगे अगर आपको और अच्छे से समझना है तो। और ये भी आपको बता दिए। मिलेंगे फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक या किसी नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, तैयारी सबसे अच्छा करते रहिए। थैंक यू, जय हिंद।